हे गाइस, कैसे आप लोग? मैं हूं शुभम और आप देख रहे हैं Fantasy Xpress का यूट्यूब चैनल। इस वीडियो में हम बात करेंगे इंडिया वर्सेस साउथ अफ्रीका के बीच में जो नेक्स्ट मैच खेला जाएगा, T twenty international series start हो रही है 9 जून से, तो उसको हम कवर अप करेंगे और देखेंगे कौन से प्लेयर्स हमारे लिए बेस्ट होंगे पिक करने के लिए, कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी ऑप्शन किनको दे सकते हैं, pitch report क्या है, प्लेयर्स के स्टैट्स क्या हैं, हर एक चीज़ वीडियो में देखेंगे। वीडियो को बस कंप्लीट वॉच करते रहिए। इंडिया साउथ अफ्रीका का first T twenty international match है जो कि खेला जाएगा अरुण जेटली स्टेडियम दिल्ली में, जिसको पहले फिरोज शाह कोटला स्टेडियम बोला करते थे दिल्ली का। तो स्टेडियम के बारे में अगर बोलूँ तो थोड़ा सा एक लो स्कोरिंग वेन्यू होता है ये, जहाँ पे स्कोरिंग जो है थोड़ी सी कम होती है। अभी मैं आगे आपको दिखाऊंगा वो कौन से मैचेस थे जहाँ पे स्कोरिंग कम हुई है आखिरी अंतर्राष्ट्रीय मुकाबलों में। तो वीडियो को पूरा देखिए, ज़्यादा आपको डिटेल में जाने की ज़रूरत नहीं है, मैं आपको बिल्कुल समरी वाइज हर एक चीज़ बता दूंगा। सबसे पहले फैंटेसी टिप्स में हम देखते हैं पिछले एक साल में टी ट्वेंटीज़ में क्या कैसा परफॉर्मेंस प्लेयर्स का रहा इंटरनेशनल लेवल पे। इंटरनेशनल लेवल पे अगर हम फैंटेसी पॉइंट्स की बात करें तो लोकेश राहुल ने सात इंटरनेशनल मैचेस खेले टी ट्वेंटी के, 58 फैंटेसी पॉइंट्स पर मैच दिए। श्रेयस अय्यर ने भी सेवन मैचेस खेले हैं और 56 फैंटेसी पॉइंट्स पर मैच इन्होंने दिए हैं। डेविड मिलर ने टोटल 14 मैचेस खेले, 33 फैंटेसी पॉइंट्स पर मैच दिए और तेम्बा बवूमा ने भी देखिए 13 मुकाबले खेले हैं और 31 फैंटेसी पॉइंट्स पर मैच दिए हैं। अगर ऑलराउंडर्स की बात करें तो हार्दिक पंड्या ने 6 मैच में 30 फैंटेसी पॉइंट्स पर मैच दिए, अक्षर पटेल ने 3 मैच में 45 फैंटेसी पॉइंट्स पर मैच दिए, मरक्रम के 59 फैंटेसी पॉइंट्स पर मैच हैं और प्रिटोरियस के 40 फैंटेसी पॉइंट्स पर मैच है। तो ये एक एवरेज है फैंटेसी पॉइंट्स का जो आमतौर पे ये लोग पिछले एक साल से दे रहे हैं। इसके बाद अगर हम बात करें बॉलर्स की तो इसमें चहल के 37 फैंटेसी पॉइंट है, हर्षल के 43, कगिसो रबाडा के 50 और नॉर्टजे के 51 फैंटेसी पॉइंट्स पर मैच है। विकेट कीपिंग सेक्शन में बात करें तो ऋषभ पंत काफ़ी पीछे हैं 32 फैंटेसी पॉइंट्स पर मैच के साथ, वहीं डिकॉक जो है वो काफ़ी आगे हैं 60 फैंटेसी पॉइंट्स पर मैच के साथ। टोटल मैचेस की बात करें इस वेन्यू पे जो अंतर्राष्ट्रीय लेवल इंटरनेशनल लेवल पे खेले गए, छः मुकाबलों में से तीन बैटिंग फर्स्ट और तीन बैटिंग सेकंड जीती है। एवरेज स्कोर यहाँ पे टी ट्वेंटी इंटरनेशनल में फर्स्ट मैच फर्स्ट बैटिंग करते हुए 156 बनता है और हाईएस्ट स्कोर जो है वो इंडिया का 202 यहाँ पे दर्ज है। लोएस्ट स्कोर श्रीलंका का 120 यहाँ पे दर्ज है। स्कोरिंग पैटर्न देखेंगे तो most of the time below 150 यहाँ पे इंटरनेशनल लेवल पे बना हुआ है। अगर हम बात करें बाकी स्कोरिंग पैटर्न की तो उसमें लगभग हर एक बार एक एक सौ नब्बे के ऊपर एक बार बना है, 170 से 189 भी एक बार बना है, 150 से 169 भी इंटरनेशनल लेवल पे एक बार बना है, but most of the time 150 के बिलो बना है। डोमेस्टिक लेवल पे बात करेंगे तो 77 मैचेस खेले गए, उसमें से 35 मैच बैटिंग फर्स्ट ने जीते और 42 मैच बैटिंग सेकंड ने जीते। एवरेज फर्स्ट बैटिंग का एवरेज स्कोर जो यहाँ पे बनता है 166 का बनता है। 231 दिल्ली कैपिटल्स का यहाँ पे हाईएस्ट स्कोर रजिस्टर्ड है और दिल्ली कैपिटल्स का ही lowest score 66 for all out भी यहाँ पे रजिस्टर्ड है। Most of the time scoring यहाँ पे देखिए 190 के बिलो होती है, 190 के ऊपर 15 बार डोमेस्टिक लेवल पे गया है और बाकी बीस बीस बार जो है वो हर एक रेंज में गया है।
लास्ट मैचेस की बात करें जो इंटरनेशनल लेवल पे इस वेन्यू पे खेले गए, तो लास्ट मुकाबला इंडिया बांग्लादेश का था, जिसमें बांग्लादेश सात विकेट से हमसे जीत गई थी इसी वेन्यू पे। और इसके पहले 2017 में भी इंडिया न्यूजीलैंड खेली थी, तो उसमें इंडिया 53 रन से जीत गई थी। वही यही देखिए हाईएस्ट टोटल है इस ग्राउंड पे इंटरनेशनल लेवल का 202, ठीक है। और इसके पहले 2016 में भी मैचेस हुए थे Sri Lanka, South Africa, New Zealand, England के बीच में। तो scoring most of the time scoring जो है 150 के अराउंड रहती है, बहुत ज़्यादा स्कोरिंग यहाँ पे नहीं होता है। इसके बाद हम बात करते हैं आईसीसी रैंकिंग की, तो देखिए इंडिया जो है नंबर वन पे है टी ट्वेंटी इंटरनेशनल में और साउथ अफ्रीका जो है ये नंबर फोर्थ पे है टी ट्वेंटी इंटरनेशनल रैंकिंग में। अगर हम हेड टू हेड स्टैट्स की बात करें तो देखिए आपस में पंद्रह मुकाबले इन टीमों ने खेले हैं, नौ इंडिया जीती है और छः साउथ अफ्रीका जीती है। यानी अगर आप देखें विनिंग रेशो तो इंडिया का ज़्यादा विनिंग रेशो है। अगर हम बैटिंग फर्स्ट और बैटिंग सेकंड करते हुए टीमों की परफॉर्मेंस देखें तो इंडिया ने ज़्यादातर अपने साउथ अफ्रीका से जो मैचेस हैं वो बैटिंग फर्स्ट करते हुए जीते हैं। इसके बाद नीचे चलते हैं और बात करते हैं आखिरी पांच हेड टू हेड मुकाबलों की जो इन दोनों टीमों के बीच में हुए। इंडिया ने तीन जीते, साउथ अफ्रीका ने दो जीते और उन मैचेस के स्कोर कार्ड भी आपके सामने देख सकते हैं। लास्ट मैच 2019 में खेला गया था, लास्ट जो दो मुकाबले इनके बीच में रहे थे और दोनों मैचेस में देखिए एक बार साउथ अफ्रीका भी जीती है, एक बार इंडिया भी जीती है। दोनों टीमों ने चेजिंग करते हुए मैचेस को जीता था। इसके अलावा पुराने मैचेस भी हैं 2018 के, वो देखने की जरूरत ज़्यादा है नहीं। रिसेंट फॉर्म देख लीजिए, वो सबसे इंपॉर्टेंट है। जैसे इंडिया जो है आखिरी पाँच के पाँच टी ट्वेंटी इंटरनेशनल मैचेस जीत के आ रही है और वहीं साउथ अफ्रीका आखिरी पाँच में से चार इंटरनेशनल टी ट्वेंटी मैचेस जीत के आ रही है। अब देखिए किन टीमों के खिलाफ आखिरी सीरीज इनकी रही थी। जैसे इंडिया की अगर हम बात करें तो इंडिया अपनी आखिरी सीरीज जो है वो श्रीलंका के खिलाफ खेल के आए फरवरी में, और उसके पहले फरवरी में वेस्ट इंडीज़ के खिलाफ भी इन्होंने इंटरनेशनल सीरीज खेली है और सारे ही मैचेस जीते हैं। इसके पहले अगर हम बात करें साउथ अफ्रीकन टीम की तो इंग्लैंड, श्रीलंका और वेस्ट इंडीज़, ऑस्ट्रेलिया सबके साथ इन्होंने मैचेस खेले हैं। मोस्टली इनके 2021 के मैचेस रहे हैं और मोस्ट ऑफ द मैच में इन्होंने विनिंग भी हासिल करी। सिर्फ ऑस्ट्रेलिया के सामने एक बार ये हारे थे, बाकी सबके सामने इन्होंने जीता हुआ है। प्लेयर बैटल की बात करते हैं तो Indian batsman South African bowlers को थोड़ा सा देख लेते हैं, मेन मेन देख लेते हैं। जैसे लोकेश राहुल वर्सेस कगिसो रबाडा है, 25 गेंदों में कगिसो रबाडा की लोकेश राहुल ने 28 रन बनाए और दो बार अपना विकेट दिया है, तो एक अच्छा प्लेयर बैटल होगा। लोकेश राहुल के सामने एनगिडी का अच्छा प्लेयर बैटल है, आठ बॉलों में मात्र चार रन देते हुए दो बार राहुल की विकेट निकाली और प्रिटोरियस भी एक बार राहुल की विकेट ले चुके हैं। इसके बाद गायकवाड़ की बात करें तो गायकवाड़ का विकेट कगिसो रबाडा और एनरिच नॉर्जे दोनों ने निकाला है और रन्स भी अगर आप देखें तो डेढ़ सौ के स्ट्राइक रेट से गायकवाड़ ने इन दोनों प्लेयर्स को फेस करा है। बाकी जेनसन और मार्करम को इन्होंने विकेट नहीं दी है। फिर हम बात करते हैं ईशान किशन की, तो रबाडा एक बार इनका विकेट ले चुके हैं, बट इन्होंने अच्छी खासी पिटाई भी रबाडा की कर रखी है। नॉर्जे की भी काफ़ी पिटाई ईशान किशन ने करी है, बट आउट नहीं हुए इनके सामने ये। श्रेयस अय्यर की बात करते हैं, रिसेंट टाइम में फॉर्म इनकी बहुत अच्छी चल रही है और इंटरनेशनल लेवल पे ज़्यादा किसी ने इनका विकेट निकाला नहीं हुआ है। ऋषभ पंत की बात कर ले तो ऋषभ पंत का दो बार एनगिडी ने विकेट निकाला हुआ है, इनके सामने ये चौक होते हैं। देखिए एनगिडी जो है ऋषभ पंत को भी काफ़ी परेशान कर रहे हैं यहाँ पे, और मैंने अभी आपको ऊपर भी दिखाया था।
लोकेश राहुल को भी आई थिंक ये परेशान कर रहे थे, हाँ ये देख सकते हैं लोकेश राहुल के सामने भी थोड़ी डिफिकल्टी पैदा कर रहे थे लुंगी एनगिडी और ऋषभ पंत के सामने भी कर रहे हैं। इसके बाद बात करते हैं साउथ अफ्रीकन बैट्समैन और इंडियन बॉलर्स की, जिसमें क्विंटन डिकॉक के कुछ प्लेयर बैटल हैं, जैसे चहल के सामने ये अपना छः बार विकेट दे चुके हैं थर्टी नाइन बॉल्स में मात्र चवालीस रन बना के, तो चहल से थोड़ी सी इनको तकलीफ रहेगी, बाकी प्लेयर्स को अच्छा खेलते हैं। कुलदीप के सामने भी दो बार इन्होंने अपना विकेट दिया है, अक्षर को एक बार विकेट दिया है बट काफ़ी पिटाई अक्षर की करी है। बाकी प्लेयर्स को बिंदास खेलते हैं, थोड़ा सा स्पिन के सामने फंसते हैं मोस्टली चहल कुलदीप वगैरह के सामने। अगर हम मरकम की बात करें तो मरकम का भी काफ़ी गेम सुधरा है पिछले कुछ मैचेस में, और मोस्ट ऑफ द मैचेस में अगर आप देखें तो वैसे तो इंडियन बॉलिंग को ज़्यादा फेस नहीं करा इंटरनेशनल लेवल पे, बट जो करा है उसमें इन्होंने विकेट विकेट नहीं दिया है। डेविड मिलर रिसेंट टाइम में बहुत अच्छे फॉर्म में है, बट ध्यान रखिए डेविड मिलर के सामने चहल रहेंगे। चहल तीन बार विकेट युजवेंद्र चहल जो है मिलर का ले चुके हैं। साथ ही साथ आवेश खान भी जो है ये डेविड मिलर का दो बार विकेट ले चुके हैं, भुवनेश्वर एक बार विकेट ले चुके हैं बट काफ़ी रन खाने के बाद, और अक्षर इनका एक बार विकेट ले चुके हैं। मोस्टली इनका प्लेयर बैटल जो आपको देखने को मिलेगा वो आपको मिलेगा युजवेंद्र चहल और आवेश खान के सामने, ठीक है। इसके बाद बात करते हैं प्लेयर परफॉर्मेंस की, इंडियन टीम की प्लेइंग इलेवन क्या होगी, ओपनर्स कौन होंगे। ओपनर्स में देखिए मेरे हिसाब से जो है लोकेश राहुल और ईशान किशन ये टीम के लिए ओपन कर सकते हैं, राइटी लेफ्टी कॉम्बिनेशन भी है, और विकेट कीपिंग तो किसको देंगे वो टॉस के टाइम पे पता चलेगी, क्योंकि देखिए विकेट कीपर इनके पास काफ़ी हैं, ईशान किशन भी हैं, ऋषभ पंत भी हैं, दिनेश कार्तिक भी हैं, तीन तीन विकेट कीपर इनके पास अवेलेबल है, तो जिसको भी चाहें उसको विकेट कीपिंग दे सकते हैं। मेरे हिसाब से दिनेश कार्तिक ज़्यादा बेटर विकेट कीपर होंगे, और या फिर ऋषभ पंत को भी टीम चाहे तो wicket keeping as a wicket keeper रख सकती है। Ishan Kishan I don't think wicket keeping करेंगे इस मैच में, इनकी इन पर रिस्पॉन्सिबिलिटी ज़्यादा होगी एज एन ओपनर। अगर हम बात करें परफॉर्मेंस की तो आखिरी दो मैचेस ईशान किशन के आईपीएल में अच्छे रहे थे, और केएल राहुल भी आईपीएल के आखिरी दो मैचेस में अच्छा करके आए थे। साउथ अफ्रीका को दोनों ही प्लेयर्स ने अभी तक फेस नहीं करा इंटरनेशनल लेवल पे, डोमेस्टिक लेवल पे तो आईपीएल वगैरह में काफ़ी फेस कर रखा है साउथ अफ्रीकन बॉलर्स को, बट वही है कि इंटरनेशनल लेवल पे लोग पहली बार फेस करेंगे। एवरेज देखिए लोकेश राहुल का फोर्टी का है, कप्तानी के बहुत अच्छे मटेरियल है, और उनतीस का एवरेज ईशान किशन का है, बत्तीस का श्रेयस का एवरेज है, ये भी बहुत अच्छे ऑप्शन होंगे पिक करने के लिए। रिसेंट टाइम में फॉर्म भी अच्छी है, आईपीएल के कुछ मैचेस उतने अच्छे इनके नहीं गए, बट रिसेंट टाइम में बहुत अच्छा ये इंटरनेशनल लेवल पर कर रहे थे। अपोजिशन टीम के खिलाफ हालांकि रिकॉर्ड अच्छा नहीं है। नंबर चार पे हार्दिक पांड्या एक्सपेक्टेड है, हो सकता है पांच पे भी बैटिंग करने आए, थोड़ी बहुत बॉलिंग कर सकते हैं। रिसेंट टाइम में बॉलिंग अच्छी कर रहे थे और रिसेंट टाइम में बैटिंग भी अच्छी कर रहे थे, तो आईपीएल में अच्छा कर रहे थे, तो उस हिसाब से हार्दिक पांड्या भी इंपॉर्टेंट होंगे। फुल बॉलिंग करेंगे कि नहीं करेंगे ये तो नहीं बोल सकते, बट कुछ ओवर गेंदबाजी जरूर कर सकते हैं। आखिरी आईपीएल मैच में भी तीन विकेटें निकाली और चौंतीस रन बनाए थे, तो इनसे एक्सपेक्टेशन हाई रहेगी। फिर बात करते हैं हार्दिक पांड्या की, विकेट कीपर बैटर हैं, तैंतीस के एवरेज से खेलते हैं, रिसेंट फॉर्म उनका इतना अच्छा नहीं है, अपोजिशन टीम के खिलाफ रिकॉर्ड भी थोड़ा सा खराब है। इसके बाद बात करते हैं दीपक हुडा की, जिन्होंने रिसेंट टाइम में काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस टीम के लिए दिया है, खास करके आईपीएल में नंबर तीन चार पे जब जब बैटिंग करने आए बहुत सारे रन्स लगाए हैं, बट इस बैटिंग पोजीशन पे I don't sure कि ये अच्छा कर पाएंगे, बट अगर इनको प्रमोशन मिली बैटिंग में तो डेफिनेटली अच्छा करेंगे। रिसेंट टाइम में बैटिंग फॉर्म बहुत ज़बरदस्त है, टीम इनका बॉलिंग में यूज़ नहीं कर रही है बट कर सकती है। इसके बाद Dinesh Karthik as a finisher मेरे हिसाब से इस टीम में काफ़ी अच्छे होंगे, फिनिशिंग स्पॉट पे ये अच्छे ऑप्शन है, सत्ताईस के एवरेज से खेलते हैं, आईपीएल के कुछ मैचेस में मैच विनिंग नॉक्स भी खेले हैं, हालांकि अपोजिशन टीम के खिलाफ रिकॉर्ड थोड़ा सा खराब है। अक्षर पटेल की बात करें तो अपोजिशन टीम के खिलाफ इनका भी रिकॉर्ड बैटिंग बॉलिंग दोनों में खराब है, बट स्पिन कैटेगरी से आई थिंक इनके पास, इंडियन टीम के पास ये एक अच्छे ऑप्शन है पिक करने के लिए।
इसके बाद भुवनेश्वर कुमार, आवेश खान है, जिसमें भुवनेश्वर के पास थोड़ा एक्सपीरियंस रहेगा और आवेश खान के पास फॉर्म है। चहल के पास भी एक्सपीरियंस फॉर्म दोनों है। चहल का अगर आप स्टैट देखें रिसेंट टाइम में तो ठीक ठाक फॉर्म में है, अपोजिशन टीम के खिलाफ उतने विकेट नहीं लिए हुए। भुवनेश्वर ने काफ़ी विकेट अपोजिशन के लिए हुए पिछले तीन मैचेस में और आवेश खान पहली बार अपोजिशन को फेस करेंगे इस इंटरनेशनल लेवल पे। बेंच में अगर हम बात करें तो इनके पास अर्शदीप सिंह है, ऋतुराज गायकवाड़ है। गायकवाड़ भी देखिए एक बहुत अच्छे ऑप्शन है, अगर टीम चाहे इनके साथ ओपन कराना, यानी ईशान किशन को बेंच में रखे और गायकवाड़ के साथ ओपन जाए, ओपन करवाए, तो ये भी एक बहुत अच्छे ऑप्शन होंगे। रिसेंट टाइम में आईपीएल में लास्ट लास्ट के मैचेस में अच्छे फॉर्म में भी आ गए थे। तो देखिए इंडियन टीम के पास बहुत ज़्यादा ऑप्शन पड़े हैं। अब क्या क्या ओपनिंग पेयर होगा वो देखना पड़ेगा, क्योंकि ईशान किशन लास्ट दो मैचेस से फॉर्म में है, गायकवाड़ आखिरी के चार छः मैचेस से फॉर्म में है, तो गायकवाड़ को प्रेफर करेंगे कि ईशान किशन पे, ये भी देखना पड़ेगा। वेंकटेश अय्यर इनके पास ऑप्शन में, कुलदीप भी एक अच्छे ऑप्शन है इनके पास पिक करने के लिए, हर्षल बहुत शानदार ऑप्शन है और रवि बिश्नोई, उमरान मलिक भी हैं, जिसमें उमरान मलिक के पास एक्सपीरियंस की थोड़ी सी कमी है, स्पीड बहुत अच्छी है बट वही लाइन लेंथ थोड़ी बिगड़ जाती है। सो ऑप्शंस काफ़ी इंडियन टीम के पास। अब हम बात करते हैं साउथ अफ्रीकन टीम की। साउथ अफ्रीकन टीम में हम देखते हैं रिजा हेंड्रिक्स जो है ये ओपन करनी चाहिए क्विंटन डिकॉक के साथ, नंबर तीन पे रसे वंदर दसेन आने चाहिए, चार पे मरक्रम आने चाहिए। अगर हम इसमें देखें एवरेज वाइज तो सबसे अच्छा एवरेज यहाँ पे आपको मिलेगा रसे वंदर दसेन का, सैंतीस का एवरेज से ये खेलते हैं, बाकी प्लस चौंतीस पैंतीस के आसपास खेलते हैं। तो मोस्टली आप देखिए साउथ अफ्रीका के चारों टॉप ऑर्डर के जो प्लेयर हैं वो थर्टी फोर के आसपास, थर्टी फाइव के आसपास स्कोरिंग कर सकते हैं, क्योंकि इनका इतना बैटिंग एवरेज रहता है। मोस्टली आप स्कोरिंग जो है वो क्विंटन डिकॉक से एक्सपेक्ट कीजिएगा, क्योंकि इनका अपोजिशन टीम इंडिया के खिलाफ बहुत अच्छा रिकॉर्ड है और रिसेंट टाइम में आईपीएल में वन भी लगाया था, तो बहुत अच्छे फॉर्म में है। ठीक है, रीजा हेंड्रिक्स उतने अच्छे फॉर्म में नहीं है और रिसेंटली मैंने इनका कोई मैच वगैरह भी नहीं देखा। रसे वंदर दर्शन आईपीएल के कुछ मैचेस खेले बट बहुत नीचे खेले, तो उसको कंसीडर मत करिएगा। साउथ अफ्रीकन टीम से ये बहुत अच्छा खेल सकते हैं इस बैटिंग स्पॉट पे। मरकम का तो फॉर्म आपने देख ही लिया, आईपीएल में बहुत अच्छा था, कुछ ओवर्स बॉलिंग भी कर रहे थे, सो थोड़े बहुत ओवर्स डालेंगे, दो तीन ओवर बॉलिंग कर सकते हैं सामने वाली टीम के लेफ्ट हैंडर्स के खिलाफ और बैटिंग बहुत अच्छी करते हैं। इसके बाद तेम्बा है जो थोड़े से पिछले तीन चार अगर हम टी ट्वेंटी इंटरनेशनल मैच देखें साउथ अफ्रीका के, तो नंबर पाँच छः के आसपास ये बैटिंग करने आ रहे हैं। खुद को थोड़ा सा डी प्रमोट किया है इन्होंने, तीस के एवरेज से खेलते हैं और अच्छा क्रिकेट खेलते हैं। अपोजिशन टीम के खिलाफ, इंडिया के खिलाफ काफ़ी अच्छे स्कोर्स हैं, बट बैटिंग पोजीशन थोड़ा सा डाउन इनका समझ में आ रहा है। मिलर भी देखा एज अ फिनिशर में हिसाब से इस टीम के लिए खेलेंगे, जैसे कार्तिक इंडिया के लिए खेलेंगे तो वैसे मिलर साउथ अफ्रीका के लिए एज अ फिनिशर खेलेंगे। और आपको बता दूं ये बहुत अच्छे फॉर्म में है आईपीएल के अगर हम देखें तो ग्रैंड लीग्स में जो लोग ट्राई करना चाहें इनको बिल्कुल ट्राई कर लीजिएगा, बट स्मॉल लीग में इतने नीचे का प्लेयर लेना आई थिंक उतना अच्छा आपको ऑप्शन नहीं होगा। फिर आते हैं प्रोटोरिया जो थोड़ी बहुत बैटिंग भी कर सकते हैं और इनका टीम डेथ में भी यूज़ कर सकती है टीम जो है, और तीन से चार ओवर बॉलिंग करवा सकती है। कंप्लीट चार ओवर हमेशा नहीं डालते हैं, कभी कभी दो तीन ओवर भी डालते हैं, कभी ओवर्स कट भी हो जाते हैं इनके, सो थोड़ा सा रिस्क होगा इनके लेने में, बट बहुत अच्छे विकेट टेकिंग ऑप्शन होते हैं साउथ अफ्रीकन टीम से। कगिसो रबाडा, केशव महाराज, तबरेज़ शामशी नॉर्जे में चार चार ओवर की बात करें तो शमशी, नॉर्जे और रबाडा ये लोग चार चार ओवर करने चाहिए। महाराज तीन से चार ओवर कर सकते हैं और प्रिटोरियस दो से तीन या चार ओवर भी कर सकते हैं। ऑप्शन देखिए इनके पास मरकम का भी है, इसलिए थोड़ा बहुत ओवर्स किसी का भी कट सकता है, बट मेरे हिसाब से रबाडा, तबरेज शमशी और नॉर्जे की ओवर्स नहीं कटेंगे, तो ये आपकी टीम में होने चाहिए। इनके हेड टू हेड वगैरह भी आप देख लीजिए, जिसमें नॉर्जे आपके लिए एक बहुत इंपॉर्टेंट पिक है क्योंकि रिसेंट फॉर्म बहुत अच्छा है नॉर्जे का, तबरेज़ शामसी का भी रिसेंट फॉर्म बहुत ज़्यादा अच्छा है और रबाडा भी अच्छे फॉर्म में है। तो ये तीन प्लस तो आपकी टीम में एटलीस्ट होने चाहिए। महाराज का रिसेंट फॉर्म उतना अच्छा नहीं चल रहा तो इनको ड्रॉप किया जा सकता है। बेंच स्ट्रेंथ में इनके पास मार्को जेंसन है, हेनरिच क्लासिन है, लुंगी एनगिडी है, इसके अलावा वेन पार्नेल है, तो इनको भी टीम मौका दे सकती है। एनगिडी के प्लेयर बैटल मैंने आपको दिखाए थे, ऋषभ पंत को भी परेशान करते हैं, लोकेश राहुल को भी, ठीक है, दो दो बार विकेट निकाले हुए बहुत कम बॉलों में, तो अगर ये खेले तो उनको थोड़ा सा देख लीजिएगा, राहुल और ऋषभ पंत, ठीक है। इसके बाद डेथ ओवर्स की बात करें तो इंडियन टीम से आवेश खान, भुवनेश्वर कुमार और हार्दिक पांड्या, ये डेथ में गेंदबाजी करेंगे। मोस्टली मेरे हिसाब से डेथ में गेंदबाजी वैसे तो भुवनेश्वर आवेश ही करेंगे, बट चांस होता है कि हार्दिक पांड्या भी कभी-कभी सत्रहवें अठारहवां ओवर करने आ जाते हैं। साउथ अफ्रीकन टीम की बात करें तो Kagiso Rabada, Nortje proper death में गेंदबाजी करेंगे, बट एक आध ओवर प्रिटोरियस से भी कराया जा सकता है। तो ये हो गई बात स्टैट्स की, सब कुछ मैंने आपको इंडिया साउथ अफ्रीका के मैच के बारे में बता दिया। अब बात करते हैं फाइनली टीम की। सो गाइज अभी फिलहाल के लिए मेरी ये टीम रहने वाली है माई फाइव इलेवन एप्लीकेशन पे और बैट बॉल इलेवन एप्लीकेशन पे भी यही सेम टीम रहने वाली है। जिन लोगों ने माई फाइव इलेवन एप्लीकेशन और बैट बॉल इलेवन एप्लीकेशन को अभी तक जो है रजिस्टर नहीं करा, साइन अप नहीं करा, डाउनलोड कर लो सबसे पहले तो, और फिर रजिस्टर साइन अप कर लेना। रेफर कोड एफएक्स लगा के जो लोग आएंगे उनको बोनस और फ्री एंट्रीज मिलेंगी दोनों एप्लीकेशन पे, बैट बॉल इलेवन पे भी और माई फाइव इलेवन पे भी। मेरी टीम देख लो, मैंने अपनी टीम में कप्तान रखा है लोकेश राहुल को, जो डिजर्व भी करते हैं क्योंकि बहुत अच्छे फॉर्म में है, और वाइस कप्तानी दी है क्विंटन डिकॉक को। दोनों ने आईपीएल में भी बहुत अच्छा कर रखा है और इंटरनेशनल लेवल पे सबसे अच्छे स्टैट बैटिंग में इन्हीं लोगों के हैं। फिर मैंने शेर शेर को टीम में जगह दी और आर वंदर दसिन को ले लिया है। दसिन का देखें तो टॉप चार प्लेयर हैं अगर साउथ अफ्रीका के, तो उसमें सबसे बढ़िया बैटिंग एवरेज में यही खेलते हैं। आईपीएल में भले ही बहुत नीचे बैट करने आ रहे थे, बट अगर तीन पे आएंगे तो ये बहुत अच्छे टी ट्वेंटी के प्लेयर माने जाते हैं। फिर मैंने हार्दिक पांड्या और एडम मरकम को भी टीम में लिया है। मरकम एक दो बार बॉलिंग भी कर सकते हैं और इनका बैटिंग फॉर्म आप देखें तो नंबर चार पाँच पे भी बहुत अच्छा आईपीएल में खेले हैं, तो उस हिसाब से इनको आपको लेना बनता है। हार्दिक पांड्या दो से तीन ओवर या चार ओवर भी कंप्लीट कर सकते हैं। बैटिंग ऑर्डर चार के आसपास मान के चलिए, मे बी पॉसिबल पांच पे भेज दें, बट फिर भी बहुत इंपॉर्टेंट पिक है। इवन कप्तानी वाइस कप्तानी इनको दी जा सकती है। फिर मैंने Kagiso Rabada, Nortje South Africa के मेन डेथ बॉलर्स, इनको मैंने कवर अप करा, और तबरेज़ शामसी साउथ अफ्रीका बल्कि वर्ल्ड के सबसे बढ़िया स्पिनर्स में से एक हैं, और चहल भी वर्ल्ड के सबसे बढ़िया स्पिनर्स में से एक है। दोनों ही स्पिनर को मैं अपनी टीम में कंसीडर कर रहा हूँ। आवेश खान इस टाइम पे बहुत अच्छे विकेट टेकिंग ऑप्शन रहेंगे इंडियन टीम से डेथ बॉलिंग के। भुवनेश्वर पे मैं उतना बिलीव नहीं कर पाता क्योंकि भुवनेश्वर का फॉर्म उतना अच्छा नहीं है, उतने विकेट टेकिंग वो नेचर के प्लेयर नहीं है। अगर आपने आईपीएल भी देखा होगा तो मोस्ट ऑफ the cases में भुवनेश्वर या तो विकेटलेस जा रहे थे या एक आधी विकेट ले पा रहे थे। फर्स्ट बॉलिंग के केस में भुवनेश्वर थोड़े से इंपॉर्टेंट होंगे, बहुत ज़्यादा नहीं, क्योंकि फॉर्म उतना अच्छा नहीं चल रहा है। तो मेरे हिसाब से ये काफ़ी बढ़िया टीम है। जो लोग विकेट ले रहे हैं, जो अच्छे फॉर्म में हैं, उनको मैंने यहाँ पे कंसीडर करा है, या फिर जो रन्स बना रहे हैं उनको कंसीडर करा है। थोड़े बहुत चेंजेस आप स्टेट के हिसाब से अपने हिसाब से कर लीजिएगा। कप्तानी वाइज कप्तानी के मैं तीन ऑप्शन आपको दे दूंगा अभी, Lokesh Rahul, Quinton de Kock, Hardik Pandya. Bowling में अगर आप पूछेंगे तो एक कगिसो रबाडा यहाँ से हो जाएंगे और एक यहाँ से चहल हो जाएंगे, जिनको आप अपना कप्तान वाइस कप्तान रख सकते हैं। ज़्यादा स्पिन को मदद रही तो ग्रैंड लीग में चहल और तबरेश आपके लिए कप्तानी वाइस कप्तानी के बहुत अच्छे ऑप्शन होंगे। अगर पेस को मदद रही तो रबाडा, आवेश जैसे प्लेयर आपके लिए कप्तानी वाइस कप्तानी के ग्रैंड लीग में ऑप्शन हो सकते हैं। ठीक है, सो गाइस वीडियो करते खत्म। पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।